ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी दो घंटे पहले ही Rohit Shetty की Cirkus फिल्म का ऑफिशियल Trailer यूट्यूब पर रिलीज कर दिया गया है। कुल मिलाकर तीन मिनट और उनतालीस सेकंड का काफ़ी बड़ा ये Trailer है, पर इतना बड़ा Trailer होने के बाद भी कहानी के बारे में हमें कुछ ज़्यादा Trailer से पता नहीं चल रहा। सूर्यवंशी का Trailer आप याद करिए, वो भी काफ़ी बड़ा था Trailer, पर उसमें लगभग पूरी की पूरी कहानी को ही उन्होंने रिवील कर दिया था। बहुत ही प्रिडिक्टेबल थी वो फिल्म भी, पर यहाँ पर ऐसा नहीं है। आ, इतना बड़ा Trailer होने के बाद भी कहानी के बारे में मैं ज़्यादा कुछ गेस नहीं कर पाया। हालांकि ये भी एक रीमेक ही है उन्नीस सौ बयासी की बॉलीवुड की ही फिल्म अंगूर का। और जितना मुझे याद आ रहा है अंगूर के बारे में, मैंने बहुत पहले बचपन में आ, उस फिल्म को, अंगूर को टीवी पर ऐसे ही चलते हुए देखा था थोड़ा बहुत, पर कहानी के बारे में मुझे कुछ ज़्यादा याद, मतलब बिल्कुल भी कुछ याद नहीं है कहानी के बारे में उसकी। पर Cirkus को देखने से पहले एक बार मैं अंगूर को अवश्य देखूंगा और हो सके तो उसका Review भी मैं करने का प्रयास करूंगा। देखिए, ये तो हम सभी जानते हैं कि Rohit Shetty की जो ज़्यादातर फिल्में हैं वे सभी की सभी रीमेक रही है। और अभी जब ये रीमेक की बात निकली है तो इसका अभी जब टीज़र रिलीज़ हुआ था सर्कर, Cirkus का, तो उसके बारे में मैं ऐसे ही पढ़ रहा था, तो कहीं पर मुझे मेरे पढ़ने में आया सोशल मीडिया पर ही एक बहुत लंबा चौड़ा पैराग्राफ कि भाई ये तो उसका रीमेक है, वो उसका रीमेक है, वो इसका रीमेक है। फिर किसी ने उसके नीचे कमेंट किया होता कि भाई ये तो विकीपीडिया पर ही लिखा हुआ है। <laughs> तो मैंने अभी जस्ट चेक किया तो एक बहुत लंबा चौड़ा पैराग्राफ यहाँ पर लिख के रखा हुआ है। मतलब अगर कोई कल को कह दे कि भाई ये तो रीमेक है, तो उससे पहले ही एक बहुत बड़ा उत्तर यहाँ पर तैयार है। Circus is based on the 1982 Hindi film Angoor, that itself being a remake of the 1968 Hindi film Do Dooni Chaar, which in turn was an adaptation, adaptation of the 1963 Bengali film Bhranti Bilas, that too was based on Ishwar Chandra Vidyasagar's 1869 play of the same name, adapted from William Shakespeare's play The Comedy of Errors. <laughs> इतना बड़ा एक पूरी लाइन उन्होंने, पूरी ऐसी श्रृंखला उन्होंने यहाँ पर बताई है। और केवल यही नहीं, मैंने Rohit Shetty की पुरानी भी कुछ फिल्मों को सर्च किया फिर अभी थोड़ी देर पहले ही ये वीडियो बनाने से पहले, तो और भी कुछ इंटरेस्टिंग बातें पता चली। उनकी पहली भी कुछ जो फिल्में हैं वहाँ पर भी इसी प्रकार का डिस्क्रिप्शन, जानकारी मुझे मेरे पढ़ने में आई, तो वो भी थोड़ा सा मैं आपको पढ़कर बताता हूँ, आपको भी इंटरेस्टिंग लगेगा वो। तो Golmaal रिटर्न्स, नहीं सॉरी, पहली Golmaal, Golmaal फन Unlimited, Uh, उसके बारे में देखिए क्या लिखा है। The film is based on Mihir Bhuta's Gujarati play Aflatoon, which was based on Harsh Shivsharan's Marathi play Ghar Ghar, which had earlier been earlier been adapted into the 2001 Malayalam film Kakkakuyil. के बाद आप देखिए uh, Golmaal रिटर्न्स के बारे में क्या लिखा है। Uh, an adaptation of the 1989 Marathi comedy classic Feka Feki, which itself was inspired from the uh, 1973 Hindi film Aaj Ki Taza Khabar, which itself is based on a Gujarati play. इसके बाद All the Best Fun Begins के बारे में क्या लिखा है देखिए। The plot is based on Marathi comedy play Pati Sagale Uchapati, which itself is based on the English uh, comedy play Right Bed Wrong Husband. The play, uh, the English play has been an inspiration for Tamil films Vittuku Veedu और Viswanathan Ramamurthy as well as Kannada films Galate Galate Sansara and Housefull. इसके बाद Golmaal थ्री के बारे में लिखा है, the story line is partially inspired from Basu Chatterjee's 1978 film Khatta Meetha which itself was based on the 1968 film Yours Mines and Ours. इसके बाद सिंघम तो सभी को पता ही है कि वो भी एक रीमेक ही थी। बोल बच्चन भी एक रीमेक ही थी हर ऋषिकेश मुखर्जी जी की Golmaal फिल्म का उन्नीस सौ उनासी की। तो ऐसा <laughs> उनकी फिल्मों के बारे में सब मैंने जब पढ़ा तो मुझे लगा कि आपके साथ भी ये सब शेयर करना चाहिए। अब चेन्नई एक्सप्रेस के बारे में मैं जब पढ़ रहा था तो एक और इंटरेस्टिंग बात चली, पता चली कि Rohit Shetty अंगूर का रीमेक बनाने के बारे में काफ़ी पहले से सोच रहे थे और इसके बारे में यहाँ लिखा हुआ है, the first plan collaboration between Khan and Shetty was a remake of Angoor. The script of Chennai Express, which was initially written as a backup project for Khan, was chosen instead. Uh, con- uh, conceived as a commercial romance, the film was originally titled Ready Steady Po. तो जो चेन्नई एक्सप्रेस है वो एक बैकअप प्रोजेक्ट की तरह केवल लिखकर रखा हुआ था शाहरुख खान के लिए, ऐसा लिखा है यहाँ पर। और पहले अंगूर का ही रीमेक शाहरुख खान के साथ में Rohit Shetty करने वाले थे, पर अभी अंगूर Ranveer Singh के साथ में बन रही है। और Circus में Ranveer Singh के साथ में है Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez, Johnny Lever, Sanjay Mishra, Varun Sharma, Siddharth Jadhav, Mukesh Tiwari, Vrajesh Hirjee, Ashwin Kalsekar, Murli Sharma, Tiku Talsania, Vijay Patkar, Sulabha Arya, Brijendra Kala, Anil Charanjit, Uday Tikekar, Abhinay Raj Singh, Sulabha Arya, Raj Vishwakarma, Saurabh Gokhale आदि आदि। बहुत बड़ी लिस्ट है और Ajay Devgn और Deepika Padukone का इसमें कैमियो भी है, ऐसा लिखा है। तो कई सारे इसमें ऐसे जो सहायक कलाकार हैं जिन्हें बहुत ही पहले तो हम काफ़ी उन्हें देखते थे, पर अभी हाल ही के समय में आ, किसी बॉलीवुड की फिल्म में हमें उन्हें हमने उन्हें ज़्यादा देखा नहीं है, पर इन सबको एक साथ में Rohit Shetty Circus इस फिल्म में लेकर के आ रहे हैं। इस पूरे Trailer में देखिए, एक तो Ranveer Singh और दूसरा Deepika Padukone का जो एक कैमियो था, एक सॉन्ग में करंट लगा रहे हैं, ये दोनों ही कास्टिंग मुझे पर्सनली बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। Deepika Padukone और Ranveer Singh तो पूरा मतलब कहीं पर भी एक, एक जो कॉमेडी फिल्म की दृष्टि से जो एक परफॉर्मेंस जैसा होना चाहिए वैसा Ranveer Singh बिल्कुल भी कहीं पर भी मैच नहीं कर रहे थे। कुछ ऐसा लग ही नहीं रहा था उनकी तरफ देखकर, फनी नहीं लग रहा था और ना ही कुछ फील हो रहा था अंदर। और 1960 के दशक पर आधारित फिल्म है, आ, पर जो जिस प्रकार के कपड़े वगैरह दिखाए गए हैं वो किसी भी दृष्टि से साठ के दशक के तो बिल्कुल भी नहीं लग रहे थे। <laughs> साठ के दशक की जो एक मासूमियत थी उस समय का, जो एक जैसा वो समय था उसे वैसा ही उन्हें दिखाना चाहिए था, पर वो ज़बरदस्ती कुछ मॉडर्न टच देने का प्रयास करते हैं आजकल के फिल्म मेकर्स पुराने समय पर आधारित फिल्मों में भी।
तो वो मुझे पर्सनली उतना पसंद नहीं आई वो बात। बाकी हाँ, Rohit Shetty की फिल्म है तो प्रोडक्शन वैल्यू काफ़ी अच्छी हमें दिखाई देती है, वो यहाँ पर भी हमें देखने को मिल रही है। काफ़ी बड़े अच्छे खासे प्रोडक्शन वैल्यू के साथ में बनी हुई फिल्म है। कैमरा वर्क बहुत सुंदर फिल्म में लग रहा है और कलर्स कितने वाइब्रेंट है आप देखिए। तो हाँ, दिखने में Trailer काफ़ी बढ़िया है। बाकी जितने भी सहायक कलाकार थे वे सब मुझे बहुत पसंद आए। बस Ranveer Singh, Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez और Deepika Padukone, ये तीन चार जो कास्टिंग है वो ना बिल्कुल भी सूट नहीं कर रहे थे मेरे अनुसार, कम से कम मुझे नहीं आया वो पसंद, कुछ फील ही नहीं हो रहा था कुल मिलाकर उनकी तरफ देखकर। ओवरऑल Trailer केवल जो सहायक कलाकार जो है दिख रहे हैं उनके कारण थोड़ा सा मैं उत्सुक हूँ। बाकी ऐसा Trailer में एंगेजिंग जैसा या बिल्कुल हमें बहुत उत्सुक कर दे ऐसा नहीं लगा मुझे कम से कम Trailer में। बाकी दोस्तों Rohit Shetty के बारे में तो हम जानते हैं कि उनकी ज़्यादातर फिल्में भले ही रीमेक हो, पर वो रीमेक करते समय वो जो एक क्या कहेंगे हम उसे, मास टच वो जिस प्रकार से उन फिल्मों को देते हैं ना, उसमें उनका हाथ साफ है, वहाँ पर उनका हाथ कोई नहीं पकड़ सकता। एक ब्रेनलेस कॉमेडी कैसे बनानी होती है ये वो बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। हालांकि उनकी जितनी भी फिल्में हैं उसमें से कुछ कुछ फिल्में मुझे बहुत ख़राब लगी है, कुछ एवरेज लगी है और कुछ बहुत बढ़िया लगी है। वो मैं आपको बताऊंगा कौन सी फिल्में मुझे उनकी कैसी लगी है। अब यहाँ पर आप Circus के Trailer में अगर देखेंगे तो उन्होंने अपनी सारी की सारी फिल्मों के नाम दे दिए हैं, फ्रॉम द मेकर्स ऑफ और उसके नीचे, जैसे कि Golmaal, Golmaal returns, Golmaal three, Golmaal again, Chennai express, all the best, Bol Bachchan, Dilwale, Singham, Singham returns, Simmba और सूर्यवंशी, सारी फिल्मों के उन्होंने नाम दिए हैं। इसमें से Golmaal, उसके बाद Golmaal टू यानी Golmaal रिटर्न्स और ऑल द बेस्ट और सिंघम, ये जो चार फिल्में हैं Rohit Shetty की, ये चार फिल्में मुझे उनकी बहुत पसंद आई और इन चार फिल्मों को आप कितनी भी बार देख लीजिए वो कभी भी हमें बोर नहीं करती है। आ, इसके अलावा Golmaal three, Golmaal again, Chennai express, Bol Bachchan, Simmba और सूर्यवंशी, ये जो छः फिल्में हैं Rohit Shetty की, इन्हें मैं एवरेज कहूँगा। मतलब एक बार देख सकते हैं, आ, पर दोबारा मतलब मेरा तो कभी उन्हें देखने का मन नहीं किया। हाँ, एक बार हम देख सकते हैं उन्हें। बाकी जो उनकी फिल्में हैं जैसे कि दिलवाले, सिंघम रिटर्न्स, इन दो फिल्मों को मैं उनकी बहुत वर्स्ट कहूँगा, ख़राब कहूँगा। मतलब सिंघम रिटर्न्स तो पूरी तरीके से एक प्रोपेगेंडा फिल्म थी और दिलवाले तो मैं आज तक कभी पूरी देख नहीं पाया। थिएटर तो मैं, मैं तो मैं देख ही नहीं पाया था उसे, आ, पर टीवी पर बाद में कई बार मैंने प्रयास किया देखने का, पर मुझसे नहीं झेली जाती वो फिल्म। बाकी हाँ, जैसे कि मैंने कहा, एक जो मास टच है, एक ब्रेनलेस कॉमेडी कैसे बनाना है, ये वो अच्छी तरीके से जानते हैं। अगर उसमें वो पूरी तरीके से सफल होते हैं तो फिल्म हो सकता है कि बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो, पर अगर वो अगर बढ़िया प्रोडक्ट नहीं भी बना पाए, पर उनका जो नाम है Rohit Shetty, इस नाम के कारण ही एक उनकी पर्टिकुलर ऑडियंस है, वो तो थिएटर में जाएगी ही। आ, पर हो सकता है कि अगर फिल्म अच्छी ना बनी हो तो एक एवरेज बिजनेस कर ले। बाकी आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है इस फिल्म से, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।